बिसम्दाइब आए रहा हमारे में एंस्टीटूट आफ टेकनोलजी हैं टेक्स्टाइल आज डेट है 13 जनवरी सब्जेक्ट है 8316 बी चैप्टर नूबर टू और चैप्टर का नेम है सिंक्रोनस आइटरनेटर जिस तर्तीब से मैंने टॉपिस को छोड़ा था उसी तर्तीब से दुबारा आजाना पर चोड़ा तो से इगला पॉइंट पहला है टॉपिक है आल्टरनेटर आउन लोड कि जब आल्टरनेटर आउन लोड होता है तो इस किसम या कितनी इक्साम के यकिन वजबात की बियाब पर वोल्टेट डाल होते हैं सबसे पहरे जब अल्टरनेटर लोड की संधी च से रहा होता है तो आटैन में ऋल्टरनेटर के अंदर एक फ्ल UC पया था है जिसे आर्मिचर फलक्स भते है और यह में फियर्टीर फलक्स को उसके कांच जादा कमजूर करता है और और अज्टरिव बेक्स का माईस बनता है तो बीचे अधे तो फॉल्डे युट्रि ब्रेक्शन की बादार का पहता है सबसे पहले क्या चीज है आर्मेचर रिजिस्टेंस तो आर्मेचर रिजिस्टेंस में वोल्टर ड्रॉब वी ए इस इकोल टू आई आर्मेचर क्राइट की वजा से और आर्मेचर रिजिस्टेंस दोनों को मुल्टिप्राइब करें जो ड्रॉब आएंगे वो आर्मेचर करण्टर है वो करण्टर जिनमें से करण्ट बजबता है या करण्ट उठा रहे है और यह दूसरी स्लाट है और तीसरा है फ्लक्स ठीक है अब वो फ्लक्स जो बांडिंग को बता कर रहा है उसके अंदर इअंदर एंदिविस को करवाने की वाइस वाइस हमारा है वो क्या विक्चर फ्लक्स और जो फ्लक्स आर में से करण्ट वे शनी कर नहीं कर रहा तो वह क्या कहला को नहीं और इसकी वजा से जो ड्राफ होंगे वो XL is equal to 2 पाई F इसका ये फार्फुला है, तीसरा है आर्मेचर रियक्शन क्या चीज़ है कहता है आर्मेचर फ्लक्स का में फील्ड फ्लक्स पर असर अंदास होना आर्मेचर रियक्शन कहलाता है आर्मेचर रियक्शन ती एक्साम के पाउर फ्लक्स पर डिफ्रेंड है असका फाल यूनिटी पीएफ लोड सेकंड जीरो लेडिटी पीएफ लोड थार्ड जीरो लेडिटी पीएफ लोड सबसे पहले जीरो लेडिटी पीएफ तो यूनिटी पीएफ के उपर जो आर्मिचर फ्लक्स है वो में फील्ड फ्लक्स को फाई एम को क्रास मेगनेटाइजिंग करता है यानि के सेंटर से कट करता है यह हमारे पास एक जो हाफ वेड यह इतने डिगरी की होती है 180 की तो इसका और इसका दर्म्यादी एंगल फिर बनता है 90 डिगरी यानि कि एक उसरे से 90-degree के फरग पर वाकिया है 5M लीड कर रहा है 5A लेग कर रहा है तो ये देखे उसको फिजर डायग्राम के बिन काया गा है ये 5M है 5M दोनों कदर में 90 डिगरी का अंगल है ये लीड पर है और ये लेग पर है इसे करते हैं फेजर डायग्राम और इसे करते हैं वेफार्म तो इस वर्थ में जब पारफटर यूनिटी पी एफ लोड होता है तो आर्मिचर फ्लक्स में फील्ड फ्लक्स को क्रास मैंगनटाइजिंग करता है यानि के कमजोर करता है अब दूसरा आगया जीरो लेगिं पी अब जीरो लेगिं पी एफ क्या चीज है अब इसको देखें तो ये फाई एंड पार्मिच में फ्लक्स फाई ए आर्मिचर फ्लक्स दोनों जो फाई ए है वो फाई एंड को डी मैगनेटाइजिंग कर रहा है अगर फाई एंड मस्बत से स्टार्ट हो रहा है तो यह मन्फी अगर यह मस्बत मन्फी पे इक्ताम हो रहा है तो यानि कि दोनों बेलों मुखालिप सिम्द में चाल गए है और बिजर्ट ार्मिचर फ्लक्स जीरो हो रहा है तो यह देखे हमारे पास क्या क्या चीज़ ए भाई एंड और यह दोनों क्दमें पाया जाने वाला एंगल 1 20 दिग्री, ये फेस DMF है, जो फीजुस DMF कियलाती है, डिब्टू फाइ-M, फाइ-M की वज़ा से कृदाँ होती है, तीसरा है लिडिन पावर फैक्टर, तो पाइन ग्लाइटर के लिए लिडिन पावर फैक्टर, बेहतरी खुसोसियात का हामिन है, जिसमें फाइ-M, फाइ-A जो फाई-A है वो फाई-M को मैगनाटाइसिंग करता है मसबूत करता है जस मताम से फाई-M का पदास हुआ उसी मताम से फाई-A का दोनों एकी मकाम से घुज़र कर एकी मकाम पर अतताब पजीर होते है तो यह तीसरी ख़सुसियत है zero leading power factor load तो इसके अंदर जो फाई ए है वो फाई M को मेगनाटाइजिंग करता है, फस्बूर करता है और दोनों के दरम्यान कोई एंगल नहीं होता देखे, दोनों फेज हैं, और जो फाई M को जैसे पड़ा होती है उसके दरम्यान कितने डिग्री का एंगल है, जो यह आल्टरमेटर की आन लोड पर तीन फसुसियाद थी जो मैंने आपके साहिने भियान गी है